गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी मैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, खेतीबाड़ी से Rakesh Solanki. जैसे कि हमने पिछली बार देखा कि इकाई चार कर्मयोगी लाल बहादुर शास्त्री जी की इकाई हमने देख ली है और ख़त्म भी कर ली है। आज हम आगे बढ़ेंगे इकाई पाँच की ओर, जिसके नाम है दोहे। दोहों ने की रचना किन किन लोगों ने की है? तो कबीर जी है, रहीम जी और तुलसीदास जी, यह तीनों को द्वारा दोहों की रचना की गई है। कहा जाता है कि हमारे भारतीय भाषाओं में मिलती है तो क्या मिलती है? संतों की वाणी। सभी ये सब जो लोग हैं, कबीर जी, रहीम जी, वो संत है। उनको संत से उनका उपनाम दिया गया है, संत तुलसीदास, संत कबीर जी, ऐसा कहा गया है, संत रहीम जी। वैसे ही कहा जाता है तो संतों की वाणी सभी भारतीय भाषा में मिलती है और हिंदी में भी उनके संतों की रचना आज भी लोकप्रिय है, यानी लोगों को प्रिय लगती है। इस पाठ में कबीर, रहीम और तुलसीदास के दोहो, दोहे दे, हाँ सॉरी दे दिए हैं। ये सभी दोहे सरल और शिक्षाप्रद है। सरल यानी बहुत ही आपको आप समझ जाएंगे कि सरल कैसे होता है। शिक्षाप्रद आपको कुछ कहा जाता है। इनमें दान प्रियता, संतोष, समानता, सत्संगता, विनम्रता, परिश्रम, प्रेम आदि जीव मूल्यों का इसमें महत्व बताया गया है। तो देखिए इस इकाई में हम देखेंगे, इकाई पाँच में रहीम, तुलसीदास और कबीर जी के बारे में जाएंगे कि प्रस्तुत दोहों में कबीर, रहीम, तुलसी ने बहुत सारे जीवन पोथियों बात पोथियों की बातें बताई है। प्रस्तुत दोहों में दान प्रियता यानी दान प्रियता यानी जैसे कि हम जानते हैं कि सबसे बड़ा दानी व्यक्ति कौन था, तो हम कह सकते हैं कि कर्ण जो महाभारत में था वह सबसे बड़ा दानी था, जो उसके द्वार पर कोई भी आता था उसको बिना कुछ दिए नहीं जाने देता था। वैसे ही दान प्रियता, संतोष, आदमी के अंदर संतोष की बहुत बड़ी भावना होनी चाहिए। समानता, एक दूसरे के और समानता, ऊंच नीच का भेदभाव छोड़कर उसको समानता के रूप में देखना चाहिए। अच्छी संगति की महत्ता, विनम्रता, देखिए हम किसी के आगे हम सिर झुकाते हैं तो हमें, हम किसी का आदर करते हैं तो कोई हमारा भी आदर करता है। वैसा ही विनम्रता, परिश्रम यानी मेहनत बहुत ही ज़रूरी है हमारे जीवन में। कोई भी कार्य करेंगे लेकिन मेहनत तो करनी पड़ेगी। प्रेम, एक दूसरे के प्रति प्रेम भावना की भावना होनी चाहिए आदि जीव मूल्यों को निर्देश किया गया है। हम देखेंगे कि कैसे, तो पहले देख सकते हैं कि आप ये तस्वीर कबीर जी के है, जिनको संत कबीर पंद्रहवीं शताब्दी के कवि माने जाते हैं। उनकी पंद्रहवीं शताब्दी के कवि माने जाते हैं। आपने हिंदू और मुसलमानों को उनकी गलतियों, यानी हिंदू मुसलमान हम कहते हैं कि हिंदू मुसलमान के बीच में जो दूरी है उनके द्वारा उसको फिटकारा यानी फटकारा यानी दोनों को कुछ कहना चाहे उन्होंने और दोनों को हिल मिलकर रहने का क्या दिया है, उपदेश दिया है। आगे देखेंगे कि रहीम, ये आप तस्वीर देख सकते हैं जो रहीम जी की है। तो कहा जाता है कि रहीम जी का पूरा नाम अब्दुल हिम खान खाना है। देखिए कितना ये कई बार पूछा गया है परीक्षा में कि रहीम जी का पूरा नाम क्या था, तो अब्दुल रहीम खान खाना है। आप बड़े उदार और अनुभवी थे, बहुत ही उदार, उनके मुंह पर मुख पर से लगता है कि वो बहुत ही उदार व्यक्ति थे और अनुभवी भी थे। हिंदी में आपने बोधप्रद यानी कुछ कहे, बोध यानी कुछ कह जाता है, बोधप्रद दोहे लिखे यानी बोध यानी कि कुछ कहना, वो मनुष्य को कुछ कहे जाते हैं। आगे देखते हैं कि संत तुलसीदास, ये है उनकी तस्वीर, आप देख सकते हैं कि संत तुलसीदास जी, तो वो सोलहवीं शताब्दी के प्रसिद्ध राम भक्त कवि, राम के भक्त उनके कवि कहा जा गया है क्योंकि उन्होंने राम के बारे में बहुत ही अच्छा लिखा है। आपने रामचरितमानस जैसे कि प्रसिद्ध ग्रंथ लिखा है। रामचरितमानस जो है ग्रंथ वह तुलसीदास के द्वारा रचित हुआ है। देखिए तो हम पहले देखेंगे यहाँ पर कि कबीर जी जो संत कबीर है उनके बारे में उन्होंने कौन कौन से लिखे, इनमें कुछ दिए गए हैं, उनको हम आज पढ़ेंगे और मैं आपको सुनाऊंगा। देखिए तो उसका गान गाना बहुत ही आवश्यक है क्योंकि आपको पता नहीं होगा कि रहीम जी ने दोहे बनाए, लेकिन उसका उच्चारण कैसे किया जाए तो मैं आपको यहाँ पर बता सकता हूँ कि उनका उच्चारण कैसे किया जाता है। देखिए यहाँ पर पहले लाइन में लिखा है कि साईं इतना दीजिए जा मैं कुटुम्ब समाय, मैं भी भूखा न रहूँ, साधु न भूखा जाए कबीरा, साधु न भूखा जाए। देखिए इस पंक्ति, इस दोहे के दरमियान हमें कवि ये कहना चाहते हैं कबीर जी कि साईं, साईं यानी यहाँ पर सब भगवान को संबोधित करके, ईश्वर को संबोधित करके कहा है कि साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, यानी कि मुझे इतना दीजिए केवल जामे यानी उसमें के अंदर जिसमें कुटुंब यानी मेरा घर परिवार, कुटुंब मेरा घर परिवार, समाय यानी उसमें भरण पोषण हो सके, समाय यानी पालन पोषण हो सके उनका, मैं भी भूखा ना रहूँ, साधु ना भूखा जाए। देखिए इस पूरी पंक्ति के द्वारा हमें कबीर जी ये कहना चाहते हैं कि हे प्रभु मुझे बस इतना ही अन्न और धन दीजिए, इतना ही अन्न और धन दीजिए जिससे मेरे परिवार का निर्वाह यानी पालन पोषण हो सके।
न मैं भी भूखा रहूँ और कोई साधु या फकीर कोई भी मेरे घर पर आए, वो भी भूखा न जाए। क्लियर? देखिए हम आगे दूसरी पंक्ति देखते हैं। बिना विचारे जो करे, सो पाछो पछताए, काम बिगाड़े आपनो, जग में होत हसाय कबीरा, जग में होत हसाय। देखिए बहुत ही अच्छी पंक्ति लिखी है उन्होंने, कबीर जी ने, कि बिना सोचे, बिना विचार यानी बिना सोचे। कहा गया है कि बिना सोचे जो करे, यानी सोच विचार, जो व्यक्ति बिना सोचे समझे काम करता है, सो पासो पछताए, यानी पासो पछता यानी क्या कहेंगे, वो बाद में क्या होता है, पछताता है, सो पाछो पछताए। काम बिगाड़े आपनो, जग में होत हसाय कबीरा, जग में होत हसाय। देखिए काम बिगाड़े आपनो, यानी खुद का काम क्या करता है, वह बिगाड़ता है। दुनिया में उसकी क्या होती है, होत हंसा यानी हँसी उड़ाई जाती है। दुनिया में काम बिगाड़े आपनो, जग, जग यानी दुनिया, संसार में होत हंसा यानी उसकी उड़ाई जाती है हँसी। जो बिना सोचे समझे जो काम करते हैं, हमें भी कोई भी कार्य करना है बिना सोचे समझे काम करना नहीं चाहिए, वरना जग में उसकी क्या होती है, हँसी होती है, लोग उसकी हँसी उड़ाते हैं। देखिए तीसरी पंक्ति में भी कबीर जी ने कुछ कहा है कि कबीरा खड़ा बाजार में मांगे सबकी खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर कबीरा, ना काहू से बैर। देखिए बहुत ही अच्छी पंक्ति यहाँ पर उन्होंने दिखाई है कि कबीरा खड़ा बाजार में, यहाँ पर कबीर जी कहाँ खड़े हैं, बाजार में। तो कबीर कहते हैं कि मैं बाजार में खड़ा होकर भगवान से मांगे सबकी खैर, दूसरों के पास जो कही, दूसरों के पास सॉरी सबके सामने खड़ा होकर भगवान के पास सबकी कुशलता माँगता है, मांगे सबकी खैर यानी कुशलता। ना काहू से दोस्ती ना काहू से देखिए ना काहू से दोस्ती का मतलब किसी से भी मेरी दोस्ती नहीं है, और ना काहू से बैर यानी किसी से दुश्मनी भी नहीं है। तो इस पंक्ति के द्वारा कबीर जी हमें यह कहना चाहते हैं कि खड़ा होकर बाजार में कबीर जी ये कहते हैं कि सबकी कुशलता माँगता हूँ, सबकी भलाई के लिए प्रार्थना करता हूँ, मेरी न किसी के दोस्ती है और ना ही किसी से दुश्मनी, बैर यानी दुश्मनी भी मेरी नहीं है। देखिए यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे, रहीम जी के दोहों के पास जाएँगे और रहीम जी ने क्या कहा है।
रहीमन वे नर मर चुके, जे कहूँ मांगन जाही, उनते पहले वे मुए, जिन मुख निकसत नाही रहीमा, जिन मुख निकसत नाही। देखिए यहाँ रहीम जी क्या कहते हैं कि रहीमन कहते हैं कि वे नर मर चुके, नर यानी मनुष्य। क्या कहते हैं कि रहीमन कहते हैं वे नर मर चुके, यानी वो व्यक्ति, वह मनुष्य मर चुका हुआ है। जे कहूँ मांगन जाही, जे यानी जो, कहूँ એટલે कहीं, मांगन એટલે मांगने के लिए, जाही यानी जाते हैं दूसरों के पास। हमारे घर अगर कोई आता है मांगने के लिए तो उसके बारे में बताया कि रहीमन कहते हैं वो नर मर चुके जो दूसरे के घर मांगने जाता है। उनते पहले वे मुए, यानी उनते पहले यानी उसने, उससे पहले, मुए એટલે मर जाना। जिन मुख सत निकले, जिन मुख क्या निकले, निकसत नहीं, यानी कि जिसके मुंह से निकलता है कि नहीं, नहीं यानी नहीं, मेरे पास देने के लिए तुम्हें कुछ नहीं। तो इस पंक्ति के द्वारा हमें कबीर रहीम जी ये कहना चाहते हैं कि वे नर मर, मनुष्य मर चुका है जो कहीं दूसरों के पास मांगने जाता है, परंतु उनसे पहले वो लोग मर चुके हैं जो मांगने वालों को देने से इनकार करते हैं। निकसत नहीं कि भाई मेरे पास नहीं है। देखिए आगे हम दूसरी उनकी पंक्ति देखेंगे रहीम जी की। जो रहीमन उत्तम प्रकृति का करी सकत कुसंग, चंदन विष व्यापक नहीं, लिपटत रहत भुजंग रहीमा, लिपटे रहत भुजंग। देखिए बहुत ही बढ़िया, यहाँ पर एक श्रेष्ठ व्यक्ति की, उत्तम यानी श्रेष्ठ, जो रहीमन उत्तम प्रकृति वाला कहते हैं, रहीम जी कहते हैं कि जो उत्तम स्वभाव वाला, उत्तम प्रकृति वाला व्यक्ति पर बुरे लोगों की संगति का पूरा असर नहीं पड़ता। उत्तम जो उसका स्वभाव नहीं छोड़ता, उत्तम जो है मनुष्य होता है वह दूसरों के सामने उत्तम यानी श्रेष्ठ अच्छा आदमी। तो क्या कहते हैं कि उत्तम प्रकृति वाला का करी सकत कुसंग, कुसंग यानी संग और कुसंग उसका विलंब शब्द है, यानी बुरा असर। चंदन विष व्यापत नहीं, लिपटे रहत भुजंग रहीम। तो क्या कहते हैं यहाँ पर कि उत्तम स्वभाव के व्यक्ति पर बुरे लोगों की संगति का बुरा असर नहीं पड़ता। जैसे कि हम बुरों हमारे कोई दोस्त बुरे होते हैं और उनके साथ घूमते हैं, लेकिन अच्छा लोगों के साथ घूमने से भी अच्छे लोगों को बुरे की संगति का कोई भी सोबत या रंग नहीं लगता। यही है ना, यहाँ पर रहीम जी कह रहीम जी कहना चाहते हैं कि जो उत्तम स्वभाव वाला व्यक्ति होता है, वो बुरे लोगों की संगति का होकर भी उस पर बुरा असर नहीं पड़ता। जैसे कि यहाँ पर उदाहरण दिया गया है कि चंदन विष व्यापक नहीं, लिपटत रह भुजंग। जैसे कि चंदन पर आपको, आपने सुना ही होगा कि चंदन के वृक्ष पर, पेड़ पर कई सारे अलग अलग जाति के सर्प, भुजंग यानी यहाँ पर क्या है, भुजंग यानी सर्प, भू यानी जमीन, जंग यानी कि जमीन में अंदर जो उसका घर रहता है सर्प का, उसे भुजंग कहा गया। यहाँ पर सर्प को भुजंग कहा गया कि चंदन विष व्यापक नहीं लिपटत रह भुजंग, यानी कि कहना चाहते हैं कि अगर चंदन के वृक्ष पर सांप लिपटते रहते हैं, फिर भी फिर भी चंदन में सांपों का विष नहीं फैलता, यानी जो बुरे लोग हो वो अच्छे लोग को बुरा नहीं बना सकते। यही पर उदाहरण दिया है कि चंदन में कई सांप होते हैं, फिर भी उसका सांपों का विष चंदन में कभी व्यापक यानी फैलता नहीं है। देखिए आगे हम बढ़ेंगे कि रहीम जी अगले दोहे में क्या कहना चाहते हैं हमें कि बड़े बड़ाई ना करे, बड़े ना बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरो मोल रहीम, लाख टका मेरो मोल। देखिए बहुत ही बड़ा, बहुत अमेजिंग कहा जाएगा यह काव्य पंक्ति बहुत ही उत्तम। तो इनके बारे में रहीम जी ये कहते हैं कि बड़े बड़ाई ना करें, यानी जो बड़े लोग हुए बड़े बड़ाई क्या कहते हैं कि बड़ा यानी प्रशंसा, बड़ा यानी प्रशंसा, बड़े बड़ा जो पैसे वाले लोग हैं, बड़े बड़ाई ना कर, बड़े ना बोले बोल, जो अच्छा आदमी है, जो बड़ा आदमी है वो कभी अपने बार अपना बड़ाई दिखाता नहीं। जैसे कि कि बड़े लोग कभी अपनी प्रशंसा नहीं करते, जो सच सचमुच बड़ा है वही कभी बड़े बोल नहीं बोलता, बड़े ना बोले बोल। कहते कि रहीमन कब कहे कि लाख टका मेरो मोल। रहीम जी ये कहना चाहते कि कोई दिन जो ये हीरा है वो रत्न है जो लाखों में मिलता है, तो कहते हैं कि रहीम जी कहते हैं कि हीरा कब कहता है कि लाख टका मेरा मोल, यानी कि बड़ी बड़ी बातें नहीं करता। हीरा कभी नहीं कहता कि मेरी मूल्य यानी मेरी कीमत इतनी, लाख टका मेरा मोल है, लाख रुपया मेरी कीमत है। चलो यहाँ तक आपको पता चल गया होगा कि रहीम जी हमें क्या कहना चाहते थे। अब आगे बढ़ेंगे, तीसरे नंबर है, क्या नाम है उनका, तुलसीदास जी। तुलसीदास जी हमें क्या कहना चाहते हैं, तो हम आगे बढ़ेंगे। देखिए हाँ अच्छा तो हम तुलसी जी के बारे में उन्होंने दो पंक्तियाँ लिखी है, जिसमें देखा हम देख सकते हैं कि पहले में आवत ही ये हर से नहीं, नैनन नहीं सने तुलसी वहाँ न जाइए, कंचन बरसे अमेघ। जो तुलसीदास क्या कहते हैं कि आवत ही ये बहुत ही बड़ा, बहुत ही शानदार। देखिए हम लोगों को कुछ कहा जाता है कि आवत ही ये हमारे घर पे, अगर हम किसी के घर जाते हैं तो आपको देखकर उनके मन में, अगर हमारी बात लेते हैं कि अगर हमारे घर में कोई आता है तो हमें अच्छा नहीं लगता, या फिर हम किसी के और के जाते हैं घर तो उनको अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ पर क्या कहा गया है, तो आवत ही ये हर्षे नहीं, यानी હૈયું हिये यानी कि આપણું હૃદય હૃદય કે આવત આને પર ही એટલે હૃદય में હર્ષે यानी પ્રસન્ન હોના। આવત હિયે એટલે હૃદયમાં જો આવતા એમનું મન હસે પ્રસન્ન ના થાય, પસંદ ના હોય તો નયન નહીં સને यानी कि नयन यानी नयन नेत्र આપણે हम जो आँख कहते हैं, स्नेह यानी स्नेह प्रेम। यहाँ पर क्या है कि हमारे जाते हैं उनके हृदय में अगर प्रसन्नता न हो, उनके नयनों में स्नेह में प्रेम न हो, तो तुलसी जी कहते हैं कि वहाँ ना जाइए, कि हमारे जाने से किसी को दुख होता है तो उनके घर मत जाइए। फिर कंचन बरसे अमे, कंचन यानी यहाँ पर सोना, वहाँ मत जाइए जहाँ कंचन बरसे मेघ, यानी कि जहाँ सोने की बारिश, मेघ यानी मेघ बादल, क्या कहते हैं। तो इस काव्य पंक्ति के द्वारा हमें तुलसीदास ये कहना चाहते हैं कि तुलसीदास ने कहा कि जिस घर के लोगों का हृदय तुम्हें आया हुआ देखकर हर्षित यानी प्रसन्न न हो जाए और जिनकी आंखों में स्नेह यानी प्रेम की भावना न हो, उसके घर में कभी भी जाना चाहिए नहीं। फिर भले ना क्यों उसके घर सोने की बारिश हो, सोने की बारिश यानी कुछ भी कितना पैसा भी हो, लेकिन उसके घर में हमें नहीं जाना चाहिए। देखिए अगली पंक्ति में क्या कहते हैं हमें, तो विद्याधन उद्यम बिना कहो जो पावे कौन, बिना डुलाए ना मिले जो पंखा को पौन। तुलसी जी, तो यहाँ पर तुलसी जी हमें कहते हैं कि विद्या धन, सॉरी धन उद्यम बिना, यानी जो विद्या है हमारी, विद्या यानी हम लोग जो पढ़ाई करते हैं, अगर उद्यम बिना यानी परिश्रम, हमें क्या कहना है कि बिना परिश्रम के विद्या धन किसने पाया हो? कोई पा सकता है? परिश्रम तो करना पड़ता है। अगर हमें खाना फिर भी हमें हाथ से उठाकर उसको खाना पड़ेगा या मेहनत करनी पड़ेगी, कुछ कमाने के लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी कि नहीं? कि बिना सॉरी विद्या धन उद्यम बिना यानी बिना परिश्रम किए विद्या और धन किसने पाया हो? तो बिना डुलाए ना मिले जो पंखा को पौन, यानी यहाँ पर कवि हमें क्या कहना चाहिए, सॉरी तुलसी जी हमें क्या कहना चाहिए कि हाथ से जो अगर हम हिलाए बिना पंखे की हवा भी हमें नहीं मिल सकती, यानी हमें हवा खानी है तो जो पंखा होता है हमारे घर उससे हिलाए बिना हम उसको पंखा भी नहीं खा सकते। तो इस पंक्ति के द्वारा हमें परिश्रम किए बिना हमें धन और विद्या की प्राप्ति नहीं हो सकती। जैसे कि हमें हमारे पास पंखा तो होगा लेकिन उसको हमें हाथ से हिलाना पड़ता है तभी हमें उसकी हवा खाने की मिलेगी। देखिए यहाँ पर हमारी तुलसी जी, रहीम जी और कबीर जी के बारे में हमने आपको उनके जो दो है आपको समझाया, मुझे पता है कि आपको आ गया होगा और उनका कैसे उच्चारण भी करना है आपको वो भी आपको पता चल गया होगा। देखिए यहाँ कुछ शब्दार्थ है, हम आपको दिखाएंगे। कुटुंब यानी कि कुटुंब, परिवार, खैर यानी सबकी कुशलता मांगता है यहाँ पर, नाद यानी आवाज ध्वनि, कुसंग यानी बुरी संगत, अच्छे वाला और बुरा, भुजंग यानी सांप जिसे हम सर्प भी कहते हैं, नैनन यानी आंखों में, हर्षे यानी हर्षे यानी खुशी, कंचन यानी यहाँ पर सोना और दूसरी कहा जाए तो कंचन यानी धतूरा भी होता है, मेह यानी मेघ बादल, उद्यम यानी परिश्रम तो हमें करना ही पड़ेगा, पौन पवन यानी कि हवा, खान खाना ये उनका जो उपनाम है किनका, रहीम जी का। तो सरदारों का सरदार यह एक उपाधि मानी गई, खान खाना यानी सरदारों का भी सरदार। देखिए आपको अभ्यास और स्वाध्याय पीडीएफ में मिल जाएगी आपको, मुझे पता है कि आपको पता चल गया होगा कि इस दोहे में हमें क्या जानना मिला है। और आपको वैसे ही दोहे कुछ कबीर जी के कलेक्ट करके, तुलसी जी के कलेक्ट करके और रहीम जी के कलेक्ट करके आपको पाँच पाँच सॉरी दो दो दोहे लिख कर लाना है। Thank you very much. आभार। जय हिंद, जय भारत।